Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम बेसिक quantum mechanics को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक है वो ऑपरेटर के ऊपर रहने वाला है और ये जो टॉपिक है वो बेसिक नॉलेज के लिए और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से काफ़ी टाइम थ्री या फोर मार्क्स का एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम Operators को फिजिकली समझ लेते हैं, उसके बाद एग्जाम में कैसे समझ, आ, लिखना है उसके ऊपर हम थोड़ा सा बाद में बात करेंगे। तो फिजिकली समझने के लिए हमने क्या मान लिया, अपने पास कोई एक सिस्टम है और इस सिस्टम के ऊपर हम वर्क डन कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने मान लिया कि अपने पास ये एक सिस्टम है, ये अपने पास एक सिस्टम है और ये हम हैं, ठीक है। हमने इस सिस्टम के ऊपर कुछ ना कुछ वर्क किया। अब इस सिस्टम के लिए हम क्या है, एक्सटर्नल एजेंसी है। तो अब इस सिस्टम के ऊपर एक्सटर्नल एजेंसी का जो वर्क है इसको मैथमेटिकल फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, ऑपरेटर बोलते हैं। मीन्स हमने इस सिस्टम के ऊपर कुछ ना कुछ वर्क डन किया तो एक्सटर्नल एजेंसी ने इस सिस्टम के ऊपर जो वर्क डन किया, इस वर्क डन को हम मैथमेटिकल फॉर्म में क्या बोलते हैं, ऑपरेटर बोलते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। एक्सटर्नल एजेंसी ने सिस्टम के ऊपर जो वर्क डन किया है, ठीक है, उस वर्क डन को हम मैथमेटिकल फॉर्म में क्या बोलेंगे, ऑपरेटर बोलेंगे, ठीक है। अब कोई भी ऑपरेटर है उसको हम रिप्रेजेंट कैसे करके बताएंगे, ऑपरेटर को हम रिप्रेजेंट करके बताएंगे, उसके ऊपर कैप लगा देंगे हम, ठीक है। कैप रिप्रेजेंट करता है कि ये क्या है, एक ऑपरेटर है, quantum Mechanical operator है, ठीक है। अब अगर मैं ये ऑपरेटर किसी भी क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट करता हूँ, ठीक है, मान लिया मेरे पास ये कोई एक ऑपरेटर है और ये साई एक कोई क्वांटम स्टेट है, तो जैसे ही ये ए ऑपरेटर मैं इस क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट करता हूँ तो इसने मान लिया ऑपरेट करने के बाद क्या दिया, ए और साई दिया, ठीक है। दूसरा इसका फॉर्म क्या हो सकता है, मान लिया ये एक ऑपरेटर है, इस ऑपरेटर को मैंने इस साई स्टेट के ऊपर ऑपरेट किया, ऑपरेट करने के बाद इसने क्या दिया, ए फाई दिया। तो अब ये जो दोनों एग्जाम्पल हैं, इन दोनों एग्जाम्पल को हम फिजिकली समझ लेते हैं कि ए और साई ये सब क्या है, ठीक है। अब ये जो फर्स्ट वाला जो एग्जाम्पल लिया है इसको समझ लेते हैं। आ, तो यहाँ पे क्या है, ये जो ए स्टेट है, इस ए स्टेट को मैंने साई के ऊपर ऑपरेट किया है और जैसे ही मैं इसको साई के ऊपर ऑपरेट कर रहा हूँ तो ये अपने को ए वैल्यू देगा और जो क्वांटम स्टेट है वो यहाँ पे सेम रह रही है, ठीक है। तो ए क्या है यहाँ पे, ए है यहाँ पे आइगन स्टेट, आइगन स्टेट, या इसको हम आइगन वैल्यू भी बोल सकते हैं, आइगन वैल्यू। अब ये जो ए की वैल्यू है, ये ए की वैल्यू जब अपने काम की है जब ये स्टेट क्या रहे, सेम रहे, मतलब यहाँ पे भी स्टेट क्या है अपने पास, क्वांटम स्टेट साई है और यहाँ पे भी क्वांटम स्टेट साई है। अगर दोनों तरफ स्टेट सेम है, मीन्स ये ऑपरेटर इस साई को के ऊपर ऑपरेट करने के बाद, इस क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट करने के बाद ए अपने को क्या मिलती है, आइगन वैल्यू मिलती है। और ये जो क्वांटम स्टेट है ये अगर सेम रहती है तो ये ए की वैल्यू अपने काम की है। अगर ये साई की वैल्यू चेंज हो जाती है, क्वांटम स्टेट चेंज हो जाती है, तो ये ए की वैल्यू अपने किसी काम की नहीं है। इस ए की वैल्यू का फिर कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं रह जाता।
इसके बाद सेकंड जो केस है इसके ऊपर बात कर लेते हैं। ये अपने पास क्या है, एक ऑपरेटर, इस ऑपरेटर को क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट किया, ऑपरेट करने के बाद ए अपने को क्या मिली, आ, कोई वैल्यू मिली। और यहाँ पे जो स्टेट है वो क्या मिल रही है, फाई। मतलब जैसे ही मैंने ए ऑपरेटर को साई के ऊपर, साई क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट किया तो ए तो अपने को वैल्यू दी, वैल्यू मिली, और जो स्टेट है वो यहाँ पे क्या हो रही है, चेंज हो रही है। यहाँ पे साई स्टेट थी, यहाँ पे कौन सी स्टेट है, फाई स्टेट है, मतलब हाँ क्वांटम स्टेट चेंज होगी। अब जैसे ही क्वांटम स्टेट चेंज होती है तो वो हम क्या बोलेंगे, ये जो ए आइगन वैल्यू है इसका कोई भी फिजिकल मतलब नहीं रह जाता, फिर ये अपने, अपने किसी भी काम की नहीं है। तो I hope आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी। उसके बाद एक छोटा सा पॉइंट और है, ये पॉइंट मैं और बता देता हूँ। जिस स्पेस में अपने को वेव फंक्शन रिप्रेजेंट कर रखा है उसी स्पेस में हम ऑपरेटर, आ, उसी स्पेस का हम ऑपरेटर लेके चलेंगे। आ, एक बार फिर बोल देता हूँ, जिस स्पेस में हमने ऑपरेटर ले, आ, जिस स्टेट में हमने वेव फंक्शन ले रखा है उसी स्टेट का हम ऑपरेटर यूज करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने क्या लिया, अब मैंने यहाँ पे एक वेव फंक्शन लिया साई एक्स टी, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो वेव फंक्शन है वो किसका ले रखा है, पोजीशन स्पेस का ले रखा है, ठीक है। किसका ले रखा है, पोजीशन स्पेस का ले रखा है। तो हम पोजीशन स्पेस का ऑपरेटर यूज करेंगे, ठीक है। अगर मैंने वेव फंक्शन किसी और स्टे, हाँ, किसी और स्पेस का ले रखा है, जैसे अगला एग्जांपल मैंने यहाँ पे ले लिया साई पी टी, तो यहाँ पे पी क्या है, मोमेंटम है, ठीक है। तो वेव फंक्शन किस स्पेस का ले रखा है, मोमेंटम स्पेस का ले रखा है। तो मैं यहाँ पे किस स्पेस का आ, जो ऑपरेटर है वो Momentum Operator ही यूज करूंगा। तो हम बोल सकते हैं जिस स्पेस में हमने वेव फंक्शन रिप्रेजेंट कर रखा है उसी स्पेस में हम ऑपरेटर लिखेंगे। तो यहाँ पे हमने पोजीशन स्पेस में वेव फंक्शन को लिखा था तो हमने पोजीशन ऑपरेटर का यूज किया था। यहाँ पे वेव फंक्शन को हमने मोमेंटम स्पेस में लिखा था तो हमने Momentum Operator का यूज किया है। अब हम इसको एग्जाम में कैसे लिखना है उसके ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे इसकी डेफिनेशन लिख रखी है। ऑपरेटर क्या है, operator is a mathematical tool which is represent external work of an agency use to measure physical observable observable. Means किसी सिस्टम के ऊपर जो एक्सटर्नल एजेंसी ने जो वर्क किया है उस वर्क को हम क्या बोलते हैं, उस वर्क को हम बोलते हैं मैथमेटिकल फॉर्म में क्या बोलेंगे, ऑपरेटर बोलेंगे, ठीक है। और it is represented by cap, तो हमने यहाँ पे कैप से रिप्रेजेंट कर दिया। कोई भी ऑपरेटर है, जैसे बी एक ऑपरेटर है तो इसके ऊपर एक कैप लगा देंगे, सी एक ऑपरेटर है तो कैप लगा देंगे, Momentum Operator है तो इसके ऊपर कैप लगा देंगे। कैप रिप्रेजेंट करके बताता है कि ये अपने पास एक ऑपरेटर है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में क्या लिख रखा, if an operator on a quantum, if operator operate on a quantum state then it can change the state. वो स्टेट को चेंज भी कर सकता है और उस स्टेट को सेम भी रख सकता है। अगर वो स्टेट को चेंज कर रहा है तो अपने को जो वैल्यू मिल रही है ए बी सी, जो भी अपने को वैल्यू मिल रही है उसका कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं रह जाता। अगर स्टेट सेम रह रही है तब उसको हम उस एस ए को हम क्या बोलेंगे, आइगन वैल्यू बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोल रखा है कि इस ए स्टेट को मैंने साई के साई क्वांट सॉरी इस ए ऑपरेटर को इस साई क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट किया। ऑपरेट करने के बाद ये अपने को ए वैल्यू दे रहा है और स्टेट अपने पास सेम रह रही है, तो इस ए को हमने क्या नाम दे दिया, आइगन वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट केस में क्या ले रखा है, इस ए Operator को साई क्वांटम स्टेट के ऊपर ऑपरेट किया, ऑपरेट करने के बाद ए तो अपने को वैल्यू मिल रही है और स्टेट यहाँ पे फाइव मिल रही है, मतलब यहाँ पे स्टेट क्या हो रही है, चेंज हो रही है। अगर स्टेट चेंज हो रही है तो इस ए का कोई भी फिजिकल मीनिंग नहीं रह जाता, ठीक है। उसके बाद हमने टाइप ऑफ Operator लिख रखे हैं। टाइप ऑफ Operator जितने भी बेसिक quantum mechanics में Operator यूज होंगे उन सब Operator के ऊपर हम इंडिविजुअल वीडियो बनाएंगे, ठीक है। आ, तो सबसे पहले क्या दे रखा है, पोजीशन Operator दे रखा है। पोजीशन Operator कैलकुलेट नहीं करना, पोजीशन Operator के तो हम डायरेक्ट जैसे मैंने एक्स लिखा है एक्स के ऊपर कैप लगा दिया, ठीक है, वाई लिखा वाई के ऊपर कैप लगा दिया, जेड लिखा जेड के ऊपर कैप लगा दिया। इस टाइप से हम पोजीशन Operator को डायरेक्टली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। बात करें Momentum Operator की, तो Momentum Operator के ऊपर हम बात करेंगे। Momentum Operator को हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में भी निकालेंगे, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में भी निकालेंगे, और जो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट है सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट के अंदर भी हम Momentum Operator की वैल्यू निकालेंगे। उसके बाद आइगन सॉरी जो Energy Operator है, Energy Operator के ऊपर भी हम इंडिविजुअल लेक्चर अपलोड करेंगे। उसके बाद linear operator, identity operator, null operator, adjoint operator, Hermitian operator. Hermitian operator के ऊपर अपने को अलग से एक वीडियो बनानी पड़ेगी क्योंकि इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टी है, वो तो लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। और ये सब Operator हम एक ही वीडियो के अंदर कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद anti Hermitian operator, project, projection operator और Unitary Operator, ठीक है। और इन सब लेक्चर, इन सब के जो लेक्चर हैं वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट में जाके अलग से आपको Operator के ऊपर एक प्लेलिस्ट मिल जा, Operator की जो प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। और वहाँ पे जितने भी quantum mechanics में, चाहे बेसिक quantum mechanics हो, एडवांस quantum mechanics हो या फील्ड थ्योरी हो, चाहे जितने भी Operator हम यूज करते हैं quantum mechanics के अंदर, वो सब अपने को उस प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको ये लेक्चर समझ आया हो। अगर इसकी कोई भी बात समझ ना आई हो तो आप मैसेज करके या कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इससे अगली जो वीडियो हो वो किसके ऊपर होगी, Momentum Operator के ऊपर होगी। Thank you.